इस वीडियो में मैं आप बच्चों को एक टॉपिक कराने वाला हूँ hot money के बारे में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आजकल अगर आप अखबारों में देखोगे तो बहुत चर्चा में रहता है hot money. तो बच्चों hot money क्या है ये बताऊं उससे पहले मैं आपको ये भी बता देता हूं कि हम बहुत सारे कोर्सेज चलाते हैं जो कि हमारी एप्लीकेशन Vishnu economics school में आपको मिल जाएंगे। तो अगर आप यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, तमाम तरीके के कोर्सेज हमारी एप्लीकेशन में मौजूद हैं, तो आप हमारी एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लें। इसके अलावा ये नोट्स भी हम आप बच्चों को प्रोवाइड कराते हैं, तो हमारी एप्लीकेशन के माध्यम से आपको ये नोट्स भी मिल जाएंगे। आपको स्टडी मटेरियल में आपको ये नोट्स सारे के सारे अवेलेबल हैं। तो बच्चों hot money के बारे में बात कर रहे हैं। देखिए मैं आपको सिंपल तरीके से समझा देता हूँ, उसके बाद आप hot money का जो थ्योरी है वो आप पढ़ते रहिएगा। जैसे मान लीजिए कि दो देश ले लेते हैं, एक देश है, एक मिनट बच्चों, हाँ एक देश ले लेते हैं, मान लीजिए अमेरिका, यू एस ए, और दूसरा ले लेते हैं इंडिया। इंडिया। अब इसके पास क्या है, पैसा बहुत है, बहुत पैसा है भाई। मान लीजिए इसके पास बहुत सारा पैसा है, इंडिया के पास उतना पैसा नहीं है। तो इंडिया क्या करेगा, अपने पैसे, इसके पैसे को अट्रैक्ट करने के लिए इंटरेस्ट रेट को हाई कर देगा, इंटरेस्ट रेट को हाई कर देगा। अब इंटरेस्ट रेट जैसे ही हाई होता है, मान लीजिए इंटरेस्ट रेट हाई होता है, तो इंटरेस्ट रेट हाई होने की वजह से अपने पैसे को ये यहां पे पार्क करना शुरू कर देंगे। यानी कि अब क्या होगा, इंडिया में पैसा आएगा, लेकिन बच्चों इसे hot money इसलिए कहते हैं क्योंकि ये पैसा बहुत शॉर्ट टर्म के लिए आता है, ये पैसा स्टॉक मार्केट के माध्यम से आता है। अब आप देखिए जैसे ही स्टॉक मार्केट में मंदी आती है, मतलब बहुत सारे विदेशी अपना पैसा निकाल लेते हैं। जैसे मान लीजिए किसी स्टॉक का प्राइस सौ रुपये है, तो सौ रुपये जैसे ही स्टॉक का प्राइस हुआ, सारी विदेशी कंपनियां अपना पैसा निकाल लेंगी, कंपनी का जो प्राइस है वो फिर से नब्बे रुपये आ जाएगा। अब जब नब्बे रुपये आ गया तो फिर खरीद लेंगी, उसको बाय कर लेंगी और फिर से ऊपर आ गया। यानी कि ये जो सारा का सारा पैसा है जो स्टॉक के माध्यम से देश में आ रहा है, देश से बाहर जा रहा है, यानी कि ये इतनी जल्दी होता है, इतनी तीव्रता से होता है कि कई बार ये घंटे के अंदर आता है, कई घंटे के अंदर चला जाता है। इसीलिए इस प्रकार की money को hot money कहते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो विदेशी विदेशी का जो कैपिटल इनफ्लो हो रहा है देश के अंदर या देश से बाहर जा रहा है पैसा, और वो इतनी तीव्र गति से आ रहा है कि वो घंटों में, दो घंटों में, दिन के अंदर ही लाखों करोड़ों पैसा आ जाता है, लाखों करोड़ों पैसा चला जाता है। इसीलिए इसको hot money के नाम से जाना जाता है। अब बच्चों हम अपने टॉपिक पे वापस आ जाते हैं और हम देखते हैं hot money की डेफिनेशन या किस तरीके से आप इसे डिफाइन कर सकते हो। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि hot money is the sorry is the type of money that can flow freely and quickly from one part of the world to another part of world in search for earning a better rate of return or safe place to park their money। यानी कि दो वजह से किया जाता है, एक तो बेटर रिटर्न करने के लिए, बेटर रिटर्न चाहिए, दूसरा सेफ प्लेस चाहिए। मान लीजिए किसी देश में रिटर्न ज़्यादा हो, जैसे मान लीजिए श्रीलंका है, अगर श्रीलंका जैसा देश अगर आपको पच्चीस परसेंट रिटर्न भी देता है एनुअली, तो भी आप पैसे को श्रीलंका में पार्क नहीं करना चाहोगे। यानी कि कोई भी देश अपना कैपिटल को उस देश में लगाएगा जिस देश में उसका रिटर्न ज़्यादा हो, दूसरा उसके पास सेफ प्लेस भी हो। तो इस दो वजह से एक देश से दूसरे देश में पैसे का फ्लो जो होता है उसी को हम hot money के नाम से जानते हैं। Hot money is used to describe investment strategy. देखिए एक तरीके की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी है, यानी कि इसका यूज इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी के थ्रू किया जाता है, wherein the investor move their money so quickly from one country to another country, take advantage of favourable movement of interest rate. यानी कि किसके लिए किया जाता है बच्चों ये favourable movement of interest rate, यानी कि एक देश से दूसरे देश में पैसा पहुंचाया जा रहा है, एक देश से दूसरे देश से पैसा निकाला जा रहा है, जहां बहुत जल्दी काम हो रहा है। जिस जिस स्टॉक मार्केट गिर गया, आपको लगता है कि स्टॉक मार्केट अब और नहीं गिरेगा, सेफ है, आपने तुरंत स्टॉक खरीद लिया, अगले दिन उसे बेच दिया, अगले दिन किसी और देश में खरीद लिया, फिर अगले दिन किसी और देश में बेच दिया। इस तरीके का जो मूवमेंट हो रहा है, बहुत तेजी से जो मूवमेंट हो रहा है, उसी को हम बोलते हैं hot money. There in there is an inflow of fund of hot money in economy where the interest rate is high, यानी कि जहां इंटरेस्ट रेट हाई होगा वहां पे पैसा आएगा और जहां पे इंटरेस्ट रेट कम होगा वहां से पैसा चला जाएगा। बेसिकली ये एक तरीके का पैनिक क्रिएट कर देता है, पैसा आया पैसा गया, एक तरीके का पैनिक क्रिएट कर देता है। यानी कि लिक्विडिटी तो इसमें बहुत ज़बरदस्त होती है, लेकिन सभी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक तरीके का ये पैनिक क्रिएट कर देता है। Basic, beside creating short-term liquidity for uh, recipient country, hot money can also influence the country capital flow and current exchange rate. तो इन दोनों को ही इन्फ्लुएंस कर देता है। यानी कि जब बहुत सारा पैसा आया तो आपकी करेंसी की वैल्यू बढ़ गई, जब बहुत सारा पैसा निकल गया तो आपकी करेंसी की वैल्यू गिर गई। इसी तरीके से ये कैपिटल स्टॉक को भी बढ़ा देता है। आज इतना पैसा विदेशी लेके चले गए, यानी कि hot money जो है वो एक तरीके से एक्सचेंज रेट को भी इन्फ्लुएंस करती है और हमारे कैपिटल फ्लो को भी इन्फ्लुएंस करती है। ट्रेडिशनली केवल इसका यूज जो होता था वो केवल और केवल बैंक डिपॉजिट में होता था पुराने ज़माने में, लेकिन आजकल इसका प्रयोग जो है वो बहुत सारे और कामों में हो रहा है। जैसे कि आप देखिए कौन कौन से कामों में हो रहा है, जैसे कि स्टॉक मार्केट में, डिपॉजिट्स में, बॉन्ड में, कमोडिटी में, करेंसीज में, डेरिवेटिव में, सभी जगह इसका प्रयोग हो रहा है। नॉर्मली ये देखा जाता है कि जो रिच कंट्री है, जो जिस जिसके पास कैपिटल अमेंडमेंट है, वो अपनी कैपिटल को भेजती है और से ऐसे देशों में जो गरीब देश हैं, ब्राज़ील है, इंडिया है, ऐसे देश जो जिनके चाइना है, मलेशिया है, ऐसे देश जहाँ पर पैसे का रिटर्न होने की उम्मीद ज़्यादा है। देखिए भारत और अमेरिका की बात करें तो डेफिनेटली भारत की जो ग्रोथ रेट है वो अमेरिका की ग्रोथ रेट से ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि भारत एक डेवलपिंग कंट्री है, अमेरिका जो है वो डेवलप्ड कंट्री है, वहाँ पर उतनी ग्रोथ रेट आएगी ही नहीं, क्योंकि डेवलपिंग कंट्री में ग्रोथ रेट के चांसेस ज़्यादा हैं। जब ग्रोथ रेट ज़्यादा होगी तो डेफिनेटली जिस देश के पास पैसा है वो ऐसे देश में पैसा लगाना चाहेगा जो डेवलपिंग कंट्री की तरफ हो।
These economies have high rate of return of investment because which they are attract hot money. ठीक है जी, hot money flow are very volatile, जैसे कि हमने आपको बताया बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, कभी आया कभी गया, ठीक है, बहुत ज़्यादा होता है। These flow lead to volatile volatility stock market and large influencer in exchange rate. Quickly withdrawal of hot money from bank may also trigger the banking crisis. यानी कि कई बार ऐसा भी होता है कि जब बहुत सारे विदेशी एक साथ पैसा निकाल लेंगे बैंकों से तो बैंकिंग क्राइसिस की भी संभावना बनी रहती है। बेसिकली बच्चों hot money को अगर मुझे एक शब्द में डिफाइन करना हो तो मैं ये कहूँगा कि hot money वो कैपिटल है जो एक देश द्वारा या एक कंट्री द्वारा दूसरे देश की कंट्री में भेजा जा रहा है ताकि जो ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी का अपॉर्चुनिटी है उसका फ़ायदा उठाया जा सके बच्चों। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको hot money का जो कंसेप्ट है वो अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, thank you.